हेलो, आज हम इस वीडियो में फार्मूला टैब के डेट एंड टाइम फंक्शन में NETWORKDAYS फंक्शन और NETWORKDAYS.INTL function के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम NETWORKDAYS फंक्शन के बारे में जानेंगे। तो NETWORKDAYS फंक्शन का मतलब होता है नेटवर्किंग डेज़, कि हमने एक साल में या दो साल में या दो महीनों में टोटल नंबर ऑफ़ डेज़ कितने दिन हमने काम किया वो हम यहाँ पे निकालेंगे। तो इसको निकालने के लिए हम यहाँ पे NETWORKDAYS फंक्शन का यूज़ करेंगे। यहाँ पे देखो ये जो स्टार्ट डेट है हमने यहाँ पे फर्स्ट जून से ली गई है और ये जो एंड डेट है यहाँ पे थर्टी फर्स्ट जुलाई है। तो यहाँ पे ये दो महीने हैं। तो अब हम ये देखना चाहते हैं कि इन दो महीनों में हमने टोटल वर्किंग डेज़ कितने दिन काम किया, तो उनको हम यहाँ पे निकालना चाहते हैं। तो इसको निकालने के लिए कंपनी में क्या होता है, जो सैटरडे होता है और जो संडे होता है वो वीकेंड होता है, उसमें छुट्टी होती है सैटरडे और संडे को। तो यहाँ पे इन डेज़ को ये कम कर देगा, तो बाकी जो डेज़ हमने काम किया उसको यहाँ पे निकाल के देगा। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे NETWORKDAYS। NETWORKDAYS यहाँ पे नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आगे दिया गया है स्टार्ट डेट, तो किस डेट से स्टार्ट किया हुआ है ये स्टार्ट डेट है। यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कोमा लगाएंगे, ये कोमा लगाया। इसके बाद दिया गया एंड डेट, एंड डेट जो है ये है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा बी थ्री। आने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे 45 डेज़ यहाँ पे आ गए कि जितने दिन हमने दो महीनों में काम किया वो यहाँ पे 45 डेज़ है। तो ये कैसे यहाँ पे निकल के आए इसको यहाँ पे समझते हैं। तो यहाँ पे हमने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद वन मंथ में फोर वीक होते हैं और वन वीक में टू हॉलीडेज़ होती हैं। यहाँ पे हम फार्मूला लगाएंगे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे फोर लिखा, एक मंथ में फोर वीक होते हैं, फोर लिखा, फोर के बाद मल्टीप्लाई, इसके बाद एक वीक में टू हॉलीडेज़ हैं तो यहाँ पे टू लिखा, टू लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे एट आ जाएगा। तो वन मंथ में कितनी यहाँ पे हॉलीडेज आई, एट, यहाँ पे एट आ गया।
आने के बाद इसके बाद हम ये निकालेंगे कि टू मंथ्स में कितनी हॉलीडेज़ आई, तो इसको यहाँ पे निकालेंगे, इक्वल टू ये लिखा एट, ये वन मंथ में ये एट हॉलीडेज़ है, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई किया टू से, टू लिखा, लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे सिक्सटीन यहाँ पे हॉलीडेज़ आ गई। यहाँ पे टू मंथ्स हैं, इसमें सिक्सटीन हॉलीडेज़ हैं। तो ये देखो ये जो मंथ है ये जून, तो ये जून जो है यहाँ पे थर्टी डेज़ का होता है और ये जो जुलाई है यहाँ पे थर्टी वन डेज़ का होता है। तो ये यहाँ पे कितने दिन हो गए इसके, जैसे यहाँ पे इक्वल टू हमने लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे thirty plus thirty one enter press किया, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो सिक्सटी वन यहाँ पे आ गया। आने के बाद ये टोटल डेज़ हो गए दो महीनों में इतने डेज़ हैं ये। इसके बाद ये सिक्सटीन यहाँ पे हॉलीडेज़ हैं, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद सिक्सटी वन, ये sixty one minus sixteen enter press किया, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे फोर्टी फाइव आ गया। तो इस तरह से यहाँ पे फोर्टी फाइव यहाँ पे आया हुआ है। अगर हम ये दो महीनों में ये चेक करना चाहते हैं कि हमने कितने दिन काम किया, तो हम NETWORKDAYS फंक्शन के ज़रिए इनको यहाँ पे निकाल सकते हैं। ये तो यहाँ पे टू मंथ्स में सिक्सटीन यहाँ पे हॉलीडेज़ हैं, ये सैटरडे और संडे की हॉलीडेज़ है। इसके अलावा हम यहाँ पे ये दो हॉलीडेज़ गेस्टेड हॉलीडेज़ ये भी इसको ऐड करना चाहते हैं, तो इसको ऐड करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे फार्मूला यूज़ करेंगे NETWORKDAYS, ये नेटवर्क यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद स्टार्ट डेट, ये स्टार्ट डेट है, यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद कोमा, इसके बाद एंड डेट, ये देखो आ गया एंड डेट, यहाँ पे क्लिक किया, ये एंड डेट यहाँ पे आ गया है। इसके बाद फिर कोमा लगाया, कोमा लगाने के बाद यहाँ पे दिया गया है हॉलीडेज़। तो हॉलीडेज़ लिखा हुआ है, तो हॉलीडेज़ कौन सी है, सपोज करो ये गेस्टेड हॉलीडेज़ है, तो इनको भी हम यहाँ पे ऐड करवाना चाहते हैं। तो हम क्या करेंगे, इनको दोनों को सिलेक्ट करेंगे। ये दोनों को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, तो पहले यहाँ पे जो टोटल वर्किंग डेज थे 45 थे। इसके बाद यहाँ पे दो हॉलीडेज़ गेस्टेड हमने और ऐड की। ऐड करने के बाद यहाँ पे जितने हमने वर्किंग डेज लगाए यहाँ पे 43 रह गए, क्योंकि यहाँ पे दो और लेस किए तो यहाँ पे 43 वर्किंग डेज आ गए। तो इस तरह से हम यहाँ पे NETWORKDAYS के ज़रिए यहाँ पे ये निकाल सकते हैं कि हमने टोटल कितने दिन हमने काम किया। इसके बाद हम अगले फंक्शन को करेंगे, तो यहाँ पे शीट टू पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगला जो फंक्शन है वो है NETWORKDAYS.INTL function.
तो इसमें क्या होता है, जो वीकेंड होता है कंपनीज़ में, वो कभी-कभी कंपनीज़ में संडे मंडे होता है या मंडे ट्यूसडे होता है या ट्यूसडे वेडनेसडे होता है। तो यहाँ पे हम NETWORKDAYS.INTL function के ज़रिए इसको यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो इसको निकालने के लिए ये देखो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये स्टार्ट डेट यहाँ पे लिखी हुई है, एंड डेट यहाँ पे लिखी हुई है। अब हम यहाँ पे अपने हिसाब से यहाँ पे वीकेंड सेलेक्ट करेंगे कि कौन सा हमने यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद NETWORKDAYS.INTL function use करेंगे। यहाँ पे ये देखो नेट लिखा है, यहाँ पे लिखते ही यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे। हम नीचे इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, NETWORKDAYS.INTL इसके ऊपर क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद ये देखो ये फार्मूला यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे दिए गया है स्टार्ट डेट, तो स्टार्ट डेट ये है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद दिया गया है एंड डेट, तो एंड डेट ये है थर्टी फर्स्ट जुलाई, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा बी थ्री। बी थ्री लिखने के बाद यहाँ पे कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद ये दिया गया है वीकेंड, तो वीकेंड जो है यहाँ पे ये देखो ऑप्शन आ जाएंगे कि कंपनीज में कभी-कभी वीकेंड जो होता है सैटरडे संडे होता है, और कभी-कभी संडे मंडे होता है, और कभी-कभी मंडे ट्यूसडे होता है, और कभी-कभी ट्यूसडे वेडनेसडे, और इसी तरह ये आगे दिया गया है। तो यहाँ पे आगे यहाँ पे नंबरिंग दी गई है वन टू थ्री, जैसे वन सैटरडे और संडे के लिए है, टू जो है संडे और मंडे के लिए है, थ्री जो है मंडे और ट्यूसडे के लिए है। तो हम यहाँ पे नंबर भी लिख सकते हैं या हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे कि ये जो कंपनी में वीकेंड है कौन सा है। सपोज करो यहाँ पे वीकेंड है मंडे ट्यूसडे, ये कंपनी में मंडे ट्यूसडे वीकेंड है। यहाँ पे थ्री पे डबल क्लिक करेंगे, ये देखो थ्री यहाँ पे आ जाएगा। तो थ्री यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट को बंद किया, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो जो टोटल डेज हमने काम किया इन दो महीनों में, ये 43 डेज काम किया। अगर हम इन गेस्टेड हॉलीडेज़ को इनको भी ऐड करना चाहते हैं तो हम इनको भी ऐड कर सकते हैं इसमें। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद NETWORKDAYS.INTL इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद स्टार्ट डेट ये है, यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद कोमा लगाया, कोमा लगाने के बाद एंड डेट ये है थर्टी फर्स्ट जुलाई, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद फिर कोमा लगाया, कोमा लगाने के बाद आगे वीकेंड है तो वीकेंड हम इसी को लेंगे थ्री को मंडे ट्यूसडे, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे।
डबल क्लिक करने के बाद ये नंबर यहाँ पे आ जाएगा। इसके अलावा हम यहाँ पे गेस्टेड हॉलीडेज़ ये दो इनको भी ऐड करना चाहते हैं। तो ऐड करने के लिए हम क्या करेंगे, इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो इसके बाद यहाँ पे दिए गया है हॉलीडेज़, तो इन दोनों गेस्टेड हॉलीडेज़ को हम ऐड करेंगे। तो कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे। ये दोनों सेलेक्ट किए, सेलेक्ट करने के बाद ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। आने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, बंद किए, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो जो टोटल नंबर ऑफ डेज़ हमने काम किया दो महीनों में, ये 41 डेज़ है। पहले यहाँ पे 43 डेज़ थे तो उसमें ये ऐड नहीं किए गए थे छुट्टियाँ, लेकिन इसमें अगले में हमने ये दोनों छुट्टियाँ गेस्टेड हॉलीडेज़ हैं इनको भी ऐड कर दिया है, तो यहाँ पे 41 डेज़ यहाँ पे आ गए हैं। तो इस तरह से NETWORKDAYS.INTL function के ज़रिए हम यहाँ पे total number of working days यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने NETWORKDAYS function के बारे में और NETWORKDAYS.INTL function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।